अब बताने चाहरें स्ट्रीट इस्टाल धाइंबरे इसके लिए गाला धाइं लिए तो यह 400 ग्राम खरीब भरी आदा किलो है तो अब इसको क्या करेंगे एक वन टीज्पू नम्मक डालेंगे नम्मक आप अपने टेस्ट के सबसे दालना और इसको अच्छे से फेट लेंग अब में इसको अच्छे से फेट लिए आप क्यांगे एक तीन चार हरे मिर्चियों को बार एक पीस के इसमें दाल देंगे और बार एक थोड़ागत नाइख दालने के निया टालने इसमे पाने में बार एक ठीक क Adventure अब इसको साइब में रकेंगे इसे थोड़े सी कट्वेड गडेंगे सैप में रख देंगे अब इसमें दालेंगे हाफ टीस्पून नमक और थोड़ा सा डालेंगे इसमें अध्रकलेसन का पेस्ट और हाफ टीस्पून दालेंगें लाल मेड़ी का पॉटर अब शोड़ी से डालेंगे हल्दी, अब शोड़ी से दालेंगे 2 familiar,3 93 अब क्या करेंगे medium बैटर तैयार करना तो इसकी पानी को क्या करना थोड़ी खड़ी दालते शोड़ी इसको तैयार करेंगे कि क्या है है इसकी consistency से बराबर है और थोड़ा ये घट होता है थोड़ी जे 10 मिट इसको छोड़ देंगे थोड़ी इसमें बाहर काटके दा देंगे कोत मीर अब इसको 10 मिट छोड़ देंगे इसको कवर करके रखी थी 10-15 मिट हो गया इसको एक बार अच्छा फेट लेना कि तयारी करेंगे बाजा में कड़े रखदी और प्लका मीडिंग गरम करना इस तरह से आथ को तच्छा करके इस तरह से हातने देजाएंगे इस तरह से छोड़ते जाओgas ड़ी खड़े रख दी और ऑटो मीडियम करना इस तरह से भज्ये समें छोड़ देंगे गरम ऑटो मीडियम करना ऑटो ज्यादा देज गरम ने करना जलजार दे अंदर कर चे रहते बज्य दाल तेक टाची ने करना, थोड़ी देर छोड़ देना उसके बाद इसके साइट को पलटना और गोल्डन बुरान हो जाना, जब तो इसको फ्राइ होने देंगे चलिए भज्य और हमारे गोल्डन बुरान हो गये, अब इसको निकाल देंगे अब इसको दही में छोड़ते रहे हैं आप दूसरे बैच को भी इसी तरह से फ्राई होने देखिए सेघा लाए हैं दही में पट्समा को पालाने के लिए माइ एक कड़ई रखें अब 1'TE SP लेः से चाटे बीर आप अधा 600 बॉरान अधा ेखां बाहराातों अच्छा के geven तया सी होता है nur by gray देंगे मंठोगे थोड़ी कर ना Coach मिल्च पोड़ी रुख जाना में आउ लागा टी कर बासे जाएं डाल मिल्ची हoya with sweet मिल्ची दाल मिल्ची को ऑफ तह पुड़ी सी हल्दी हे चलिए हमारे धहीं बड़े तयार है, है ध्रवादी स्टेज इस्टेल धहीं बड़े तयार है, वीडियो देखें और बनाएं, माशारला बहुत मज़ेतार बनाएं, बहुत सॉप्ट बनाएं, इसी भी मुकमिल रुचकी है, आप पसन है तो प्लीज लाइक शेयर सुब्स्क् करत बनाएं, करते हम भी मुकमिल बनाएंपी